India और Netherlands के बीच मुकाबला शुरू होने से पहले जब Virat Kohli प्रैक्टिस कर रहे थे तभी ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर Adam Gilchrist और और साउथ अफ्रीका के बॉलर Dale Steyn से Virat Kohli के साथ बातचीत करते हुए नजर आए। वहीं जब India और Netherlands का राष्ट्रीय गान खत्म हुआ उसके बाद Hardik Pandya जब ग्राउंड से बाहर जा रहे थे तभी अपने साथी बच्चे को ऑटोग्राफ देते हुए नजर आए। आप लोग देख सकते हैं जिस तरह से Team India ने Pakistan को मुकाबला हराया है। क्या Netherlands से बड़ी जीत के साथ Team India इस मैच में प्रदर्शन करेगी और आपको क्या लगता है Virat Kohli इस मुकाबले में शतक लगाएंगे? आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।